नमस्कार मित्रों, मैं राजीव मिश्रा और आप देख रहे हैं स्वैच्छिक दुनिया न्यूज़ चैनल। आइए बात करते हैं इस वक्त की कुछ बड़ी खबरों पर।
दिनांक 4 अप्रैल 2023 को संरचना साहित्यिक संस्था के तत्वाधान में वरिष्ठ कवि अशोक कुमार बाजपेयी की संवेदना से परिपूर्ण काव्य कृति बेजुबान का लोकार्पण विश्व बेसहारा पशु दिवस पर उत्कर्ष अकेडमी स्वरूप नगर कानपुर में संपन्न हुआ। मुख्य अतिथि डॉक्टर राजतिलक ने कहा कि साहित्य समाज का दर्पण है। बेजुबान पर लिखी अशोक कुमार बाजपेयी की काव्यकृति समाज में अपना एक महत्वपूर्ण स्थान रखेगी और यह काव्यकृति जनोपयोगी साबित होगी। उन्होंने कहा, इस पुस्तक को पढ़ने से बेसहारा पशुओं पक्षियों की विकट स्थितियाँ स्पष्ट दृष्टिगोचर होती है। पर्यावरणविद डा. तिलक ने प्रकृति से दुर्व्यवहार को खुदकुशी की कोशिश और जीवन के अस्तित्व के लिए खतरे की घंटी बताया। उन्होंने उसके वैज्ञानिक पक्ष, जैव विविधता और क्लाइमेट चेंज पर प्रकाश डाला। कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे पूर्व कुलपति डॉक्टर लक्ष्मीकांत पांडे ने कहा कि इस कृति में सृष्टि का विकास जिन जीवधारियों से हुआ वह मूक प्राणी थे। हमारे दस अवतारों में प्रारंभिक तीन जलचर थलचर नपजा आते हैं। आज ये बेजुबान जिनकी कहानियों से हमारा साहित्य भरा है वे उपेक्षा में जी रहे हैं। वरिष्ठ कवि अशोक बाजपेयी की यह बेजुबान कृति इसी संवेदनशील चेतना का परिणाम है। विशिष्ट अतिथि भूधर मिश्र ने कहा कि बेजुबान कृति में पर्यावरण के साथ साथ निरंतर सचेत परंपरा का निर्वाह किया गया है। इस कृति की सभी की सभी कविताएँ बहुत सार्थक हैं। वरिष्ठ कवि डॉक्टर सुरेश अवस्थी ने कहा कि संग्रह की कविताएँ मनुष्य को पशु पक्षियों से जोड़ती है तथा उनकी पीड़ा व्यक्त करने के साथ हौसला देने वाली है, जिनमें रचनाकार की गहन संवेदना गहरे तक प्रभावित करने वाली है। उत्कर्ष अकादमी के निदेशक डॉक्टर प्रदीप दीक्षित ने कहा कि कवि अशोक बाजपेयी द्वारा बेजुबान पर पुस्तक लिखना पुण्य कार्य है। विशिष्ट अतिथि ने कहा कि मैं तो पुस्तक पढ़कर अभिभूत हूँ, सार्थक लेखन ही समाज को जोड़ता है। इस कृति को पढ़ने से मानव संवेदनाएँ जागृत हो उठती है। कृतिकार अशोक कुमार बाजपेयी ने बताया कि इस कृति बेजुबान में इकहत्तर कविताएँ पिरोई है। इस कृति में जहाँ अनेकों दुश्वारियाँ दिखाई पड़ती है, जहाँ आज पशु पक्षियों पर संकट है, यही कल मानवता पर संकट होगा, क्योंकि पशु हमारी संवेदना के वाहक भी है। इस संकट से उबारने के लिए आज आवश्यकता है इन बेजुबान की वाणी बन जाना। गौरैया बचाओ अभियान के संयोजक एवं पर्यावरण सेवी गौरव बाजपेयी ने एक सारगर्भित वक्तव्य देते हुए कहा कि आने वाले समय में पानी और वायु का गंभीर संकट उत्पन्न होने वाला है। जिस तरह आज हम खरीद कर पानी पीते हैं, जिसकी हमारे ऋषि मुनियों ने कल्पना भी नहीं की थी, उसी तरह वायु के सिलेंडर लेकर लोगों को चलना पड़ेगा। कविता के माध्यम से समाज को जागृत करना महान कार्य है। कार्यक्रम का गरिमामयी संचालन श्री चक्रधर शुक्ल ने किया एवं वाणी वंदना गीतकार रमेश दीक्षित ने की।
स्वागत डॉक्टर अलका दीक्षित ने किया। धन्यवाद ज्ञापन श्री सतीश गुप्ता ने दिया। इस अवसर पर वरिष्ठ साहित्यकार Shyam Sundar Nigam, Gopal Khanna, B M Shukla, IIT Kanpur, doctor Vinod Tripathi, doctor Prem Swaroop Tripathi, Surendra Gupt Sikar, Suresh Rajhans, Radha Shakya, doctor Sudhanshu Tripathi, Jairam Singh, Rajkumar Sachan, Ramesh Dikshit, Ravi Mishra, Shailendra Tripathi, Arvind Shukla सहित बड़ी संख्या में साहित्यकार एवं साहित्य प्रेमी उपस्थित रहे। साथ ही कानपुर शहर में बेसहारा पशुओं के लिए कार्य करने वाले आशुतोष त्रिपाठी, मयंक त्रिपाठी, दीपक राणा, गौरव अपर्णा बाजपेयी, प्रखर तिवारी आदि उपस्थित रहे।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.